साल उन्नीस सौ बयानवे में राजू बन गया जेंटलमैन रिलीज हुई। फिल्म ने आगे चलकर कल्ट किस्म का स्टेटस हासिल किया। इस फिल्म से तीन लोगों की गहरी दोस्ती की नींव पड़ी। डायरेक्टर अजीज मिर्जा, शाहरुख खान और जूही चावला ने फैसला लिया कि वो तीनों मिलकर अपनी प्रोडक्शन कंपनी खोलेंगे, अपने मन की फिल्में बनाएंगे। इस कंपनी का नाम ड्रीम्स अनलिमिटेड रखा गया। इसी बैनर के तले फिर भी दिल है हिंदुस्तानी बनी। फिल्म नहीं चली। हालांकि अब जाकर लोग कहते हैं कि ये अपने समय से आगे की फिल्म थी। इस कंपनी ने शाहरुख और करीना कपूर वाली अशोका भी प्रोड्यूस की थी। फिल्म को इंटरनेशनल मार्केट में प्रमोट किया गया। द गार्डियन ने अपने रिव्यू में शाहरुख को Tom Cruise of South Asia कहा। खैर, इतनी तारीफ के बाद भी फिल्म देसी मार्केट में नहीं चली। ड्रीम्स अनलिमिटेड को तलाश थी अपनी पहली हिट फिल्म की। फिर उन्होंने chalte chalte बनाई। फिल्म ने अच्छा बिजनेस किया, लेकिन इसके बनकर रिलीज होने की कहानी में बहुत ड्रामा था। chalte chalte के कुछ सुने अनसुने और कम सुने किस्से आपको बताते हैं। chalte chalte को शाहरुख और Aishwarya के साथ शुरू किया गया था, लेकिन फिर एक मसला हुआ और फिल्म से Aishwarya को बाहर का दरवाजा दिखा दिया गया। कहा जाता है कि शाहरुख से नाराज होकर Aishwarya को फिल्म से निकलवाया था। हुआ ये कि साल दो हज़ार दो के अंत में शाहरुख और Aishwarya chalte chalte के एक गाने के लिए शूट कर रहे थे। बताया जाता है कि सलमान गुस्से में सेट पर पहुंच गए। इससे ठीक एक साल पहले दिसंबर में Aishwarya और अभिषेक बच्चन कुछ ना कहो की शूटिंग कर रहे थे। उन्हें Aishwarya और अभिषेक के साथ काम करने पर आपत्ति थी। पढ़ने को मिलता है कि सलमान ने फिर अपनी गाड़ी Aishwarya की गाड़ी में जाकर भिड़ा दी। chalte chalte के सेट पर भी बड़ा हंगामा हुआ। कावेरी बमजाई की किताब थ्री खान्स में पढ़ने को मिलता है। सलमान ने chalte chalte का शूट रुकवा दिया। शाहरुख और Aishwarya एक गाने की शूटिंग कर रहे थे। सेट मेंबर्स बताते हैं कि अगले चार से साढ़े चार घंटों तक सलमान बेकाबू थे। मजबूरी में आकर अजीज मिर्जा को शूट कैंसिल करना पड़ा। इस घटना की वजह से Aishwarya को फिल्म से निकाल दिया गया। उनके हाथ से सिर्फ chalte chalte ही नहीं निकली, बल्कि बताया जाता है कि उन्हें शाहरुख की वीर ज़ारा और मैं हूं ना में भी कास्ट नहीं किया गया। उन फिल्मों में आगे प्रीति जिंटा और सुष्मिता सेन को फाइनल कर लिया गया। गैंग्स ऑफ वासेपुर और गुल्लक जैसे प्रोजेक्ट्स में काम कर चुके जमील खान की पहली फिल्म chalte chalte ही थी। वो फिल्म में एक ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर बने थे। राजश्री अनप्लग्ड से हुई बातचीत में जमील ने बताया, मेरा पहला शॉट था, मैं वहां पहुंचा, शाहरुख के साथ वो सीन था मेरा। मुझे याद है शाहरुख ट्रक लेकर आते हैं रानी के साथ, मैं ट्रैफिक पुलिस हूं तो मैं उनको रोकना चाहता हूं। वो ट्रक से उतरते हैं, ये मेरा सीन था, मैं तैयार था कॉस्ट्यूम वगैरह पहनकर। अजीज मिर्जा मॉनिटर के पास माइक लेकर बैठे हुए थे। उन्होंने वहीं से कहा, शाहरुख बेटा ये जमील हैं, मैंने इन्हें स्टेज पर देखा है, ये कमाल के एक्टर हैं, ये सीन बड़ा प्यारा है, तुम लोग मिलकर जमा लो। मैंने कहा शाहरुख से कि भाई मैं थिएटर करता हूँ, मैंने फिल्में नहीं की हैं, तो मैं चाहूँगा कि हम जितना रिहर्सल कर सकें उतना अच्छा रहेगा। शाहरुख ने कहा मैं भी थिएटर से हूँ, जितने रीटेक्स करने होंगे, जितने रिहर्सल्स करने होंगे हम लोग करेंगे, हम तब तक शॉट लेने के लिए नहीं कहेंगे जब तक आप रेडी नहीं हो। तो अजीज भाई के साथ, Shahrukh के साथ काम करना बड़ा शानदार अनुभव रहा। जमील ने फिल्म से जुड़ा एक और किस्सा साझा किया। जमील बताते हैं कि Shahrukh का एक सोलो सीन था, वो भी वहीं बगल में बैठे हुए थे। शॉट लिया गया, सब कुछ ओके हो गया। इतने में अजीज मिर्जा का कोई आठवां या दसवां असिस्टेंट डायरेक्टर आया। उसने अजीज के कान में कुछ कहा। अजीज ने माइक उठाया और Shahrukh को कहा कि ये मेरा असिस्टेंट है, इसका कुछ सुझाव है जो कि ठीक लग रहा है, ये सीन एक बार इस तरह से भी शूट करते हैं। Shahrukh अपना टेक दे चुके थे, वो अच्छा भी था। बावजूद इसके Shahrukh वो सीन दोबारा करने को तैयार हो गए। Shahrukh बताते हैं कि उन लोगों को ड्रीम्स अनलिमिटेड के ऑफिस में chalte chalte का आइडिया आया था। बेसिकली वो लोग एक प्यारी सी लव स्टोरी बनाना चाहते थे। अजीज मिर्जा ने रॉबिन भट्ट से पूछा कि तुम्हारे पास कोई सब्जेक्ट है क्या? उन्होंने तब chalte chalte की कहानी सुनाई, सभी को पसंद आई। Shahrukh कहते हैं कि फिल्म की कहानी उन्हें बहुत वास्तविक लगी। कुछ सीन सुनकर लगा कि किसी ने उनकी जिंदगी पर ही फिल्म बना दी है। Shah Rukh Khan ने शक्ति the power नाम की एक फिल्म की थी। फिल्म में उनका और Aishwarya का एक गाना था इश्क कमीना। गाने में Shahrukh इतना जोर से नाचे कि उनकी कमर में चोट आ गई। पहले लगा कि जल्दी सब ठीक हो जाएगा, लेकिन इस बैक इंजरी ने कई साल ले लिए। Shahrukh को बहुत परेशान किया। उनकी फिल्म मैं हूं ना भी इसी के चलते डिले हुई। chalte chalte की शूटिंग के वक्त भी Shahrukh उस चोट से जूझ रहे थे। रानी मुखर्जी बताती हैं कि Shahrukh ने अपनी इंजरी को फिल्म के बीच में नहीं आने दिया। उन्होंने उस हालत में भी फिल्म का काम पूरा किया। सिर्फ इतना ही नहीं, उन दिनों अजीज मिर्जा की पत्नी भी आईसीयू में भर्ती थी, लेकिन इन लोगों ने मिलकर फिल्म पर काम रुकने नहीं दिया। ये सभी किस्से आपके लिए इकट्ठा किए थे मेरे साथी अमन ने। मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं Lallantop Cinema. शुक्रिया।